दोस्तों, मैंने आपको पहले बार भी काफ़ी बार intership के बारे में अवगत करवाया है कि दोस्तों हमें सफलता ज़रूर मिलेगी। दोस्तों, इस समय हमारे पास बहुत ही बड़ा मौका है। दोस्तों, मैं हरदम कहता हूं कि इंसान को मौके का फ़ायदा ज़रूर उठाना चाहिए। दोस्तों भाई कैसे काफ़ी साथी विरोध कर रहे हैं, हम भी विरोध कर रहे हैं। दोस्तों, इस समय राजस्थान राज्य सरकार में मंत्रिमंडलों में परिवर्तन हुआ है, तो दोस्तों अपनी आवाज़ को उठाने का एक ही और बहुत ही बड़ा मौका है, क्योंकि सभी मंत्री जो आए हैं नए नए जोश में आए हैं, नए नए जोश में काम करेंगे और बेरोजगारों की हकों की आवाज़ को वो ज़रूर सुनेंगे। ठीक है, तो दोस्तों कुछ नहीं करना। देखो, मैं मेरे सभी berojgari Bhatta चलाने वाले चैनल उन सभी भाइयों से निवेदन करना चाहूँगा कि दोस्तों अब तो कुछ करिए, अब तो आप एक दो वीडियो बनाइए, क्योंकि देखो भाई ठीक है आप जानकारी दे रहे हो, बिल पास हुआ, पेमेंट आया, मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा, लेकिन आप intership के बारे में भी आवाज़ उठाइए, क्योंकि मैं मानता हूँ आपके भी हज़ार सब्सक्राइबर होंगे, पंद्रह सौ होंगे, दस हज़ार होंगे, बीस हज़ार होंगे, ठीक है ना। क्योंकि जब अपन सभी भाई एकजुट हो जाएंगे तो दोस्तों सही कहा जाता है कि बूंद बूंद से घड़ा बढ़ता है दोस्तों, है ना। और इसी प्रकार दोस्तों यदि सभी आवाज़ उठाएंगे तो पूरे राजस्थान में जो अपनी आवाज़ है वो निश्चित रूप से राज्य सरकार के पास पहुंचेगी, ठीक है ना। और intership के नियमों में ज़रूर परिवर्तन करना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि जो एक समझदार इंसान होगा ना, यदि वो intership के नोटिफिकेशन को पढ़ेगा तो उसे ज़रूर लगेगा कि जो berojgari Bhatta योजना होती है उसका मतलब ये होता है कि ऐसे बेरोजगारों की कुछ समय के लिए सहायता करना ताकि वो अपने सपनों को पूरा कर सके। दोस्तों मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूँ और बताना चाहता हूँ कि दोस्तों बेरोजगारी भत्ते से काफ़ी भाई बहनों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है, कई साथियों के तो सपने भी पूरे हुए हैं, ठीक है ना। और कई साथियों को तो अपना रोज़गार खोलने का एक बहुत ही अच्छा अवसर भी मिला है, ठीक है ना। क्योंकि तीन हज़ार पैंतीस सौ राशि कोई बहुत वैसे ज़्यादा तो नहीं होती है, लेकिन एक बेरोजगार को आगे बढ़ने के लिए एक बहुत ही बड़ा मोटिवेशन देने का काम है करती है। तो मेरे दोस्तों मैं आपसे इतना ही निवेदन कहना चाहूँगा, दोस्तों मैं आपसे भी निवेदन करना चाहूँगा और मेरे जितने भी जो भी मेरे साथी हैं इस वीडियो को देख रहे हैं, दोस्तों मैं आज ये आपको ये नहीं कहूँगा कि मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करना, चाहे आप डिसलाइक मार के चले जाना, लेकिन मेरे दोस्तों इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने का प्रयास करना, क्योंकि यह वीडियो मैंने उन असहाय गरीब भाई बहनों के लिए बनाया गया है जो भाई अपने सपनों को पूरा करना चाहते हैं। दोस्तों देखो, इस समय मैंने पहले बताया है कि मंत्रिमंडल में बदलाव हुआ है, ठीक है ना। जो भी नए नए मंत्री अपने आए हैं उन सभी के पास इस जानकारियों को आप चाहे ज्ञापन के माध्यम से पहुंचाएं, चाहे ट्विटर के माध्यम से पहुंचाएं, चाहे सोशल मीडिया के किसी भी हथियार के माध्यम से आप पहुंचाएं, क्योंकि हर इंसान जब नया नया एक बार आता है तो वो जोश में होता है और वो कुछ नया करने के लिए वो सोचता है, ठीक है। तो मेरे सभी यूट्यूबर भाइयों से मैं निवेदन करना चाहूँगा चलो आप कोई बात नहीं, पेमेंट की जानकारी, बिल की जानकारी आप मत देना, लेकिन intership के बारे में आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाएं, ठीक है ना। देखो क्यों, क्योंकि ये देखो भाई, यदि मान लो एक जनवरी के बाद intership बंद हो भी जाती है, ठीक है ना, लेकिन अपन प्रयास कर रहे हैं, तो देखो मुझे नहीं लगता कि कोई मेरा बेरोजगार युवा साथी नब्बे परसेंट तो नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि सभी पढ़ने वाले बच्चे हैं, सभी भाई गवर्नमेंट जॉब में लगना चाहते हैं, ठीक है। तो कोई दस या पंद्रह परसेंट कर ले तो उसकी मैं कह नहीं सकता। तो जितने भी अपने berojgari Bhatta चैनल हैं, ये धीरे धीरे साथियों ऐसे विलुप्त हो जाएंगे जैसे आज से हज़ारों साल पहले डायनासोर विलुप्त हो गए थे। क्यों? क्योंकि देखो समय से पहले जो इंसान नहीं जागेगा उसके साथ आने वाले समय में साथियों ऐसा ही होगा। तो जितने भी चैनल है ये धीरे धीरे एक विलुप्त की श्रेणी में चले जाएंगे, क्योंकि जो हमारे भाई बहन हैं berojgari Bhatta ले रहे हैं, जब इनको भत्ता ही नहीं मिलेगा तो चैनल को कौन देखेगा। तो इसलिए दोस्तों आप डरे नहीं, ठीक है ना। आप ये न सोचे हमारे साथ कुछ हो जाएगा, आपके साथ कुछ भी नहीं होने वाला। Intership पर वीडियो बनाइए, क्योंकि हम सिर्फ ये चाहते हैं सरकार को कहना कि intership के नियमों में आप परिवर्तन कर दीजिए, ताकि ये सभी प्रकार के वर्गों की ओर आप ध्यान रखें। जो करना चाहता है उसे आप भत्ता दीजिए, पूरा नहीं करना चाहता उसे आप कम दे दीजिए, ठीक है ना। इतना ही आपको कहना है और ज़्यादा आपको उसमें लंबी चौड़ी महाभारत बताने की आवश्यकता है नहीं, ठीक है ना। एक मिनट का बना दीजिए, दो मिनट का बना दीजिए, लेकिन आप वीडियो ज़रूर बनाएं, क्योंकि मुझे लगता है कोई एक या दो भाई को छोड़कर किसी ने भी बनाया नहीं होगा। कई तो लोग तो कहते हैं वही ट्विटर पे कुछ करो ही मत, इससे कुछ नहीं होता है। तो दोस्तों सच्चाई यही है, अपन सभी को एकजुट होना पड़ेगा और तभी जाके इस berojgari Bhatta का अपन को पूरा फ़ायदा मिलेगा, ठीक है ना। क्योंकि जिस इंसान को भत्ता मिलता है उससे आप पूछना, उसका जो आत्मविश्वास होता है वो कहाँ पहुँचता है, ठीक है। तो ज़रूर इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा मेरे दोस्तों शेयर करने का प्रयास करना, चाहे आप डिसलाइक मार के चले जाना, ठीक है ना, लेकिन इस वीडियो को आपके जो भी ग्रुप है, ठीक है ना, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि अपनी आवाज़ है दोस्तों ऐसे ही आगे बढ़ती रहे, क्योंकि आवाज़ अपनी ज़रूर कानों तक पहुंचेगी और जब पहुंचेगी तो सामने वाले को दोस्तों सोचने के लिए ज़रूर मजबूर कर देगी और उन्हें लगेगा कि हाँ भाई intership में ज़रूर परिवर्तन होना चाहिए, ठीक है। तो धन्यवाद साथियों, जय हिंद, जय भारत।